बाई थाब हलो तो मुच्छडाए जा रहा यार कि यह ट्रक वाले ने ट्रक को लाद के लिए तो कर दोस्तों कैसे आप लोग उम्मित करता सब बढ़ियां होंगे तो दोस्तों हमारे नए ब्लोग में स्वागत आप लोग का अभी में मजरेम आया हो लड़ी क्योंकि सामान माल लिया और छोड़ने आया था क्योंकि तिन चार दिन के बाद इद एठाटाइस उठाइस तारिक दुकान बंद हो जाएंगी फिर चार पाद दिन के लिए दुकान कंटीनी वह सकता बंद रहेगी पिर समान मिलना इंपोसिबली है इसके बज़ाए आज भी गया सब समान लादा आया अभी मजरेम डायरेट कल भी समान लेकर आएंगे तो दोस्तों अबी साड़े 11 बज़ आज कब लोग दोस्तों अच्छा लगे दिप्लीज प्लीज अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करतेना लाइक सेर एंड कमेंड भी करतेना सबस्तों तो अभी साड़ी 11 बज़ ने हैं दोस्तों कि मैं नास्ते में क्या सेंडवीज है लोजी आप लोग को आज मैं बताऊंगा आप लोग बने रहेगा लाश्ट तर फोड़ा इंफ्रमेशन मिलेगा आप लोग को तो सकते इंडियम होता है कि नहीं होता है तो मुझे उम्मित कमी है यह दिखाऊंगा आप लोग को तो अच्छा लाएगा वीडियो खेत में जो पानी दे तो दोस्तों जाने से पहले बताने से पहले आप लोग को सब्जी थोड़ा महुल दिखा देते हैं सब्जी क्या हाल है यह बेंगन है बेंगन दादा और यह दिखाता हूं अब लोग को बेंगर क्या हाल है यह दो को छोटा सप्यारा सब्सक्राइब देखा देखो डिजाइन जैसे कोट काटे नहीं होते हैं सब्सक्राइब काटे जैसा उपर आकर पत्ता भी देख रहे हो ना पत्ता भी चीशा गया है पानी तो अभी खोले सब्सक्राइब कर दोस्तों कि अभी साड़ी ग्यारा बजने दोस्तों अभी खाल देख लोग क्या गर्मी है भी 43 सिल्सी चल रहा है और इदर का जो पत्ते कट्ते खजूर का ना यहां पेला कर रखता है कि और एक बार जमा करेंगे इसको आग लगा देंगे फिर आग लगा देंगे सामको 6-7 बजे लगाएंगे रात बड़ जलेगा पूरा यहां से लेकर वहां तक है काफी सारा हो गया देखो कब जलाते हैं इन लोग हवा कम हो भी तो जलाएंगे लगता है अगर कफिल के तर देखिए यह चीज़ों करें महां तक है कि वह दूर तक है पतलब होगा है इसका एक दो तीन 300 मिटर है 300 500 होगा क्योंकि इसका यहां से और उस टायर तक इसकी दूरी सब मिटर होती है यहां पर बंद चालू करने का भी लगाया है फिर यहां से जाता है इसमें मोटर नहीं लगी इसमें जरुत भी नहीं क्योंकि यतनी बड़ी उपर है यह पूरा लाइट का सिस्टम यहां पर है ठीक है यहां से टाइमर भी है टाइमर है तकरीब मुझे नोलेज कम है इसके बिसे में लेकि बता रहा हूं और यह ओन ऑफ करने का है तो बिजली कितना वाट के आ रहे हैं यह देखने के लिए इदर और लाल पेला पता नहीं क्या-क्या है तो दोस्तों कुल मिलाकर वहां से पानी आता है यहां से डायर्ट होके काली वाली पाईप देख रहे हैं और जो उपर के अंगल लूग देख रहे हैं वह सपोर्ड के लिए उप्सक्रय वाली तो रुप यह में है उत्यपैप जो सब्लड की तो काईशा कर्म सब्सक्रया हुआ तो दोस्ता पानी जब भरा रहता है इस पाइप में आता है यहां जब पानी आता है यहां से डारेट आके यहां पर गिरता है यहां पर गिरता है यहां पर गिरता है फिर फवारा बनता हो फवारा बनके अपने येरिया का जिदना रहता है येरिया कवर कर लेता है अपना हो पूरा सिस्टम फाइब से ही है देते होंगे आप लोग देख पा रहे होंगे पूरा लगा हुआ है कई कई नहीं लगा इसके वज़ा से पुराना हो गया निकाल दिये निकाल देखो नहीं दो टायर एक अगे पिछे कहा ती जाता है नै इसे उदर से टाइमर करती है मरें को आगे ले जाना भी इसको आगे जाए कि इते स्पीड में रहना है उतनी स्पीड में रहे गई और पहुंचेगा शुबा तो पहुंचाना है पूरा हंडल से बोड़ से एक गेर है एक सफाट इदर लगा हुआ है और पीछे लगा हुआ है अगर आगे लेना चाह रहा है तो यहां से दबाएगा न तो आगे जाएगा अगर पीछे करना होगा तो पीछे भी जाएगा ठीक है यह कंपनी का है वह क्या है तो एक गेर है हर टायरों के पास में एक गे चल रहा था वहां तक मैं बता दिया हूँ आप लोगों को क्योंकि मजरिम जो काम करते हैं लोग खेती में जो बड़े-बड़े खेति वे उन लोग को जितना पास नहीं है लेकिन जहां तक बता है कि उम्मिद करते हूं आप लोग को पसंद भी आया होगा तो दोस्तों अप घर में थोड़ा समान लेकर आए हैं घर से उतारेंगे उतारने बाद नीबू की खेती जहां पर वहां पर चलेंगे क्योंकि काफी समय हो गया देखता हूं कि अगर नीबू आ गया अगर तोड़के भी कुछ लेकर जाएंगे अपने रूम के लिए अगर दोस्तों बने रही ह ऐसे कुछ खास नहिए दोस्तों अभी पका नहीं है सब कच्चा है एक है मुसंवी रहे है क्या है कि अब लोग को दिख रहा होगा इस देर बड़ा वाला न्यप्पु वाँ भाई वाई भाई भाई धोप बहुत कड़ाके की है दोस्तों गरवर टोपी निकाल दो न सर्स पानी निकलेगा बोल रहे हैं बोलते हैं न सर्स पानी कलना तब एदो मिनिट निकल लेगा तेख नेबू लेके जा रहा हूं ये बड़ा वाला वावाव क्या खुसबू है खुसबू ओके दोस्तों अब निकलते रियात के लिए चलो दिखाते रोडों पर क्या है पून किया तो बोल तक मैं आ रहा हूं इंतिजार करते हैं आगे बड़ा चल्दी आगे वीडियो बना जाते जाते एक और देगिया अद्धा उता है इसको भी ले कराना हसिया ज्रींा हटि दिखाता हूं我觉得 मैंद उसको बोला मंगा ना जो मंगाले बाई बाद में मत बौलना जीद के लाए दिकान से लाएगा, दुकान चार पांदने के लिए क्लॉस हो जाएगा भाई ट्रेलर वालों के एक चीज अच्छी लेगी, उसका कानून का पालने भी करते हैं रेत होती है न, या कोई बीची जोगा, रेत, सिमेंट या तो लोहे का कोई सामान रहता है उसको ढख लेकर जरूर जाएंगे, रेत खुला लेकर जाएंगे तो उड़ता रहता है अमारे इंडिया में क्या है कि बाइक वाले आख में कहां पर और उसके एक्सिडेंट भी होता है, लोग परवार नहीं करते हैं लेकिन याव शेप्रिक तोर पे जो काईदकान होना उसका पालन भकू भी करते हैं लोग, नहीं करेंगे दभाई पूलिस वाला लाल तो करेग है उपर से कि ताकि कोई भी समाच छोटा सा भी समान रहे ना उड़कू किसी की गाड़ी कुपर कोई नुक्सान ना हो किसी को उसके वज़ेस एक्सिडेंट हो जाए रख वाले ने ट्रक को लाद के लिएक दो ट्रक लाद के लिएक जा रहा हुआ भाई अब देखो इन लोगे चमड़ी कितनी कुतर नाक होती होगी कितना दूख पड़ रहा है फिर भी साहे लेते होंगे तो अलो हाई हलो भाई साब हलो अलो है वह तो मुच्छडाय जा रहा है यार वह बाई साब तुम्ही थोड़ा यार हलो हाई तुकर दो हमारे वीवर्स को हमारे पबलिक को हमारे भाई दोस्तों को भाई जा रहा है भाई वह नहीं आएगा यार देखो नहीं यार में इतना चीद कियों फिर प्यालो